नमस्कार, Khabron Ki Khabar में आपका स्वागत है। मैं हूं Sanket Upadhyay. मणिपुर में चार मई को दो महिलाओं के साथ हुई दरिंदगी से जुड़े वायरल वीडियो की जांच गृह मंत्रालय ने सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन यानी कि सीबीआई को सौंप दी। जिस मोबाइल से वो वीडियो बनाया गया था उसे बरामद कर लिया गया है, ऐसा बताया जा रहा है। साथ ही वीडियो रिकॉर्ड करने वाले शख्स को भी गिरफ्तार कर लिया गया है, ये जानकारी दी गई। Manipur वायरल वीडियो केस का ट्रायल भी राज्य से बाहर होगा, ऐसी भी जानकारी केंद्र सरकार से आ रही है। केंद्र सरकार के मुताबिक मणिपुर में हिंसा की घटनाओं में कुछ कमी आई है, लेकिन कल ही हमने आपको तस्वीरें दिखाई कि एक होती हैं हिंसाएं और एक होती हैं हादसे और एक होते हैं वास्तविकता। तो वास्तविकता तो अभी भी नहीं सुधरी है, रात रात भर गोलियां चलती रहती हैं, तो स्थिति सामान्य नहीं हुई है, ये सच्चाई। अठारह जुलाई के बाद से केंद्र सरकार कहती है कि किसी की मौत नहीं हुई। केंद्र सरकार के मुताबिक गृह मंत्रालय मणिपुर में मैतेई और कुकी संगठनों के संपर्क में हालात सामान्य करने के लिए लगातार बातचीत की जा रही है। इस पर ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे सहयोगी अखिलेश शर्मा।
जो वीडियो बनाया गया था दो महिलाओं को लेकर, उस वीडियो की जो पूरे मामले की जांच है उसे सीबीआई को सौंपने का फैसला केंद्रीय गृह मंत्रालय की ओर से किया गया है। ये पहली बात है। दूसरी बात यह है कि सरकार अपनी ओर से अनुरोध करेगी कि इस पूरे मामले की जो सुनवाई हो वो मणिपुर से बाहर बाहर हो, ताकि जो पूरी सुनवाई है वो निष्पक्ष ढंग से हो सके। ये दूसरा फैसला इस मामले में किया गया है। तीसरा इसमें जो एक महत्वपूर्ण घटनाक्रम है वो ये है कि जिस मोबाइल फ़ोन से ये पूरा वीडियो शूट किया गया था वो मोबाइल फ़ोन बरामद कर लिया गया है। इसके साथ ही जिस व्यक्ति ने इस पूरे घटनाक्रम को शूट किया था, रिकॉर्ड किया था अपने फ़ोन के ऊपर, उस व्यक्ति को भी हिरासत में ले लिया गया है। तो ये महत्वपूर्ण घटनाक्रम है मणिपुर को लेकर के। आपको बता दें कि संसद में लगातार इसी मुद्दे को लेकर विपक्ष विरोध कर रहा है। वो पीएम मोदी के बयान की मांग कर रहा था, जबकि सरकार का यह कहना है कि वो चर्चा करने के लिए तैयार है। और जहां तक बयान का प्रश्न है, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह इस मुद्दे पर बोलेंगे, क्योंकि मामला ये गृह मंत्रालय के अधीन आता है। यहाँ पर यह कहा जा रहा है सरकार की ओर से कि खुद गृह मंत्री लगातार चार दिनों तक मणिपुर में रहे थे और वहाँ पर शांति स्थापना के लिए उन्होंने तमाम कदम उठाए थे, लोगों से बातचीत की थी, वो जो शिविर थे वहाँ पर भी गए थे और इसलिए केंद्र सरकार ने अपनी ओर से कोई कमी नहीं छोड़ी है। लेकिन जाहिर सी बात है कि विपक्ष अभी सरकार को ढील देने के मूड में नहीं है और इसलिए अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है और विपक्ष की कोशिश होगी कि जब इस पर बहस हो तब मोदी सरकार को और पीएम मोदी को इस पर घेरा जाए।
इस बीच जांच में यह सामने आया है कि नागालैंड से सरकारी हथियार डिपो से गोला बारूद चोरी कर बाहर बेचा जा रहा है। यह गोला बारूद मणिपुर की हिंसा में इस्तेमाल किए जाने का भी आरोप है। अब आप सोच सकते हैं, पड़ोस के नागालैंड में पुलिस के एक इंस्पेक्टर पर आरोप कि वो असलहे मुहैया करा रहा है, यानी कि जो हिंसाग्रस्त मणिपुर है यहां पर नागालैंड के इंस्पेक्टर गिरफ्तार है हथियार मुहैया कराने के लिए। अब इस पूरे मामले में नागालैंड पुलिस के जो शस्त्रागार है वहां से हथियार और गोला बारूद चुराकर मणिपुर के उग्रवादियों को देने का एक इल्जाम लग रहा है कि ये तो एक पकड़े गए, अब आप सोचिए कितने सारे और होंगे, ऐसे ही थोड़ी वहां पर हथियार मिलते चले जा रहे हैं, कहीं से तो आ रहे होंगे ना। तो ये एक उसकी बात पता चली। पुलिस जांच कर रही है, मणिपुर की पुलिस, कि कैसे ये हथियार चुराए गए और मणिपुर तक पहुंचाए गए। रत्नदीप चौधरी की ये रिपोर्ट देखिए।
ये शख्स नागालैंड पुलिस में इंस्पेक्टर है और फिलहाल पुलिस जांच के घेरे में है। पुलिस मानती है कि इसने सरकारी शस्त्रागार यानी आर्मरी से गोला बारूद चुराए और मणिपुर के उग्रवादी समूहों को बेचे। पुलिस सूत्रों ने एनडीटीवी को बताया कि हथियार चोरी कर बेचने के आरोप में छह लोग गिरफ्तार किए गए हैं, जिनमें ये इंस्पेक्टर, चार आम नागरिक और एक स्थानीय हथियार तस्कर शामिल है। जो चार आम नागरिक गिरफ्तार हुए उनमें से दो मणिपुर के हैं। इन सभी पर आरोप है कि इंसास ऑटोमेटिक राइफल और सेल्फ लोडिंग राइफल यानी एस एल आर में इस्तेमाल होने वाली हजारों राउंड गोलियां इन्होंने चोरी कर बेची। ये गोली बारूद चूमोकेडिया के सेंट्रल आर्मरी स्टोर से चोरी किया जा रहा था। गिरफ्तार पुलिस इंस्पेक्टर का नाम माइकल यांथन है और उग्रवादी गुटों ने उसे गोली बारूद के लिए सवा चार लाख रुपए दिए थे।
जो इंस्पेक्टर स्टोर का इंचार्ज था, उसने व्यक्तिगत स्तर पर हथियार और गोला बारूद चुराए और इस मामले में किसी और की साजिश नहीं पाई गई है। पुलिस ने करीबी से निगरानी करते हुए पैसे का लेन देन स्थापित किया। यह हथियार मणिपुर के लोगों को बेचने के लिए चोरी किए गए।
नागालैंड पुलिस को सूत्रों के मुताबिक एक खबर मिली और नौ जुलाई को एक ऑपरेशन शुरू किया गया और दस जुलाई को नागालैंड पुलिस ने एक गाड़ी से, जिसका नंबर प्लेट असम का था, उससे दो हज़ार पाँच सौ लाइव एमुनेशन बरामद किए। तीन बोरों में भर्ती करके लेके जा रहे थे। दो लोग थे उस गाड़ी में, उनको हिरासत में लिया और इसके बाद नागालैंड पुलिस को पता चला कि एक औरत भी इसमें शामिल है। उस औरत को हिरासत में लेने के बाद उस औरत से जो खबर नागालैंड पुलिस को मिली, उसके तहत एक उग्रवादी संगठन जिसके साथ अभी शांति प्रक्रिया चल रही है, उसके एक नेता को पकड़ा गया, उससे खबर मिली और एक आर्म्स डीलर की, और वही आर्म्स डीलर से जो इनपुट नागालैंड पुलिस को मिला उससे उसने अपने ही इंस्पेक्टर जो कि पुलिस आर्मरी में पोस्टेड था उसको पकड़ा और नागालैंड पुलिस का ये दावा है कि उसने ही ये जो चोरी पुलिस आर्मरी से की है।
ऐसा पहली बार नहीं है कि हथियारों की इस तरह सरकारी शस्त्रागार यानी आर्मरी से चोरी हुई हो। दस साल पहले एनडीटीवी ने अपनी एक जांच में बताया था कि कैसे नागालैंड के कई इलाके, खासकर दीमापुर, हथियारों की अवैध खरीद फरोख्त के केंद्र बन गए हैं और ये हथियार पूरे उत्तर पूर्व में सप्लाई किए जा रहे थे। हथियारों की चोरी को देखते हुए मणिपुर के सभी शस्त्रागारों पर छापे मारे जा रहे हैं। इन शस्त्रागारों से सुरक्षा बलों को हथियार दिए जाते हैं ताकि वो उग्रवादियों का मुकाबला कर सकें। लेकिन बीते सत्तर दिनों से जिस तरह उग्रवादी मणिपुर में सुरक्षा बलों से भिड़े हुए हैं, उससे साफ लगता है कि उन्हें हथियारों की सप्लाई काफी ज्यादा हुई है, जिसमें सरकारी शस्त्रागार के हथियार भी शामिल हो सकते हैं। रत्नदीप चौधरी की रिपोर्ट, NDTV India.
अब आप सोचिए, आप सकते में आ जाएंगे कि एक पड़ोसी राज्य की पुलिस और व्यवस्था असलहे सप्लाई कर रही है, तभी तो गोला बारूद मिल रहा है ना उनको। ऐसे कैसे वो रात रात भर, कल की आपने सौरभ गुप्ता की रिपोर्ट देखी थी कि रात रात भर गोली चलती रहती है, इधर से एक समुदाय के लोग, उधर से दूसरे समुदाय के लोग। तो एक सवाल यही था कि ये असलाहा आ कहां से रहा है, गोली बारूद ला कहां से रहे हैं। अब पता चला इसी तरीके से और भी सोर्स होंगे। दरअसल नागालैंड से सरकारी हथियार डिपो से हथियारों की चोरी की ये कोई नई बात नहीं है। आपको ये बता दें कि दस साल पहले सन दो हज़ार तेरह में NDTV India की ही हमारी सहयोगी नीता शर्मा ने एक रिपोर्ट की थी जिसमें यह दिखाया गया कि किस तरह नागालैंड का दीमापुर हथियारों की तस्करी का एक अड्डा बन गया है दस साल पहले। आप भी देखिए दीमापुर से नीता शर्मा की वो एक्सक्लूसिव रिपोर्ट, क्योंकि उससे एक आपको पर्सपेक्टिव समझ में आएगा कि दस साल से कोई चीज चली जा रही है। अगर उस समय उस रिपोर्ट के बाद भी उसको रोक लिया गया होता तो आज ऐसी स्थिति नहीं होती। नीता की ये रिपोर्ट।
नमस्कार, मैं नीता शर्मा। मैं इस वक्त दीमापुर में हूँ। ये शहर दिल्ली से बहुत दूर है, इतनी दूर कि दिल्ली अक्सर इसे अनदेखा कर देती है। यही शिकायत दीमापुर की अक्सर रहती है, लेकिन इस अनदेखी की वजह से कम से कम एक कारोबार यहाँ पे धड़ल्ले से चल रहा है, वो है हथियारों की नाजायज खरीद फरोख्त का।
इस कारोबार में हथियारों के सौदागर ही नहीं, तस्कर और अफसर भी शामिल हैं। देश में शायद ही कोई दूसरी सड़क ऐसी हो जैसी दीमापुर की ये इरोस लाइन या जाकी सोतो रोड है। ये सड़क मुझे दीमापुर के हथियारों के बाजार में ले जा रही है। इस सड़क पर चलते हुए आप जिधर देखें उधर ही हथियारों की दुकान दिख जाएगी। चलते चलते हमारी मुलाकात बिहार के मंटू शर्मा से होती है, जो यहाँ हथियारों की मरम्मत का काम करते हैं।
नहीं, बिल्कुल भी नहीं। गन रिपेयरिंग शॉप कब से चला रहे हैं?
मैं पहले तो मेरे पिताजी चलाते थे।
हम्म।
मैं स्कूल कॉलेज पास किया तो उसके बाद इधर आया।
तो आपने ये कहाँ से सीखा मतलब?
मैं पिताजी से सीखा।
क्या जायज हथियारों के इस बाजार में नाजायज हथियार भी पहुंच जाते हैं? मंटू शर्मा मानता है कि पहुंच जाते हैं, लेकिन इस कारोबार से उसका कोई वास्ता नहीं है।
दीमापुर में मतलब अवैध हथियार भी काफी मिलते हैं।
बिल्कुल, बहुत है, बहुत है, मैं बहुत
बिल हाँ, बहुत हैं यहाँ, और यहाँ पे मिलते बहुत हैं, बाकी के इंडिया में यहीं से सप्लाई होता
मिलने का तो मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन इस्तेमाल बहुत होता है।
है। हम्म हम्म
हम्म, क्योंकि आप जानते हैं यहाँ पे कितने फ्रिक्शंस है,
हम्म हम्म
तो उस हिसाब से मैं इसके बारे में ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा, बस आप इशारा को समझ लो।
हम्म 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 हम्म।
हथियारों के इस बाजार में हथियार बिकते ही नहीं, बनते भी हैं और उनकी मरम्मत भी होती है। नागालैंड में ये धंधा इतना फल फूल रहा है कि मंटू शर्मा को अपनी दुकान में आदमी भी रखने पड़े हैं।
यहाँ एमुनेशन बेचा जाता है? एमुनेशन बेचा जाता है, आर्म्स एमुनेशन।
आर्म्स एम्यूनिशन
तो किस तरह का एमुनेशन होता है?
एन पी बोर का
एन पी बोर का, नॉन प्रोहिबिटेड बोर।
Non prohibited.
हम देख सकते हैं अंदर से कैसा होता है एमुनेशन? Illegal weapons
illegal तो कोई दुकान में बिक्री नहीं होता है, होने का कोई
चांस नहीं है।
हम लोग का जितना आता है जहाँ से आता है वहाँ का पहले तो ये है यहाँ का डी सी एन ओ सी देता है।
हाँ हाँ हाँ, अकाउंटेड होता है।
ये शक्तिमान कंपनी का।
इरोस लाइन में ही हमें मिलते हैं प्रवीर राय। सत्रह साल से हथियार बेच रहे हैं। बताते हैं कि घर घर में बंदूक है और हर तरह का शिकार होता है।
का एक तो वो है जी कि सबका घर में जितना आपको वो रहेगा, मे, मे, मेल रहेगा, इनका सबका ये परंपरा चला आता है जी कि सबको घर में जितना मेल होगा उतना ही बंदूक घर में रखना चाहिए।
हम्म गन्स, गन।
जायज और नाजायज के बीच का सुराग खोजने में पुलिस भी जुटी है, क्योंकि देश में कहीं भी नाजायज हथियार हों उन पर दीमापुर की मोहर लगी मिलती है। कह सकते हैं कि इन दिनों दीमापुर नाजायज हथियारों की राजधानी बना हुआ है। यहाँ से चल रहे इस धंधे ने देश के पूरे सुरक्षा तंत्र को हिला रखा है। हथियारों के इस बाजार में सब कुछ मिलता है। आप दाम बताइए, आपको हर हथियार यहाँ आसानी से मिल जाएगा। जी एस जी यानी German sports gun, Glock pistol जो एक सेमी ऑटोमेटिक वेपन है, सिक्स ओवर ऑटोमेटिक कार्बाइन और ए के सैंतालीस से ए के छप्पन तक।
जो स्मॉल आर्म्स के लिए आसाम एक ट्रांजिट रूट है बाहर के लिए। दीमापुर से जा खरीद लोग खरीदते हैं और अलग अलग जगह ले जाते हैं। पर जो सोफिस्टिकेटेड वेपन्स है वो हमारे मेघालय जो जी एन एल ए बोलते हैं और आसाम के कुछ ग्रुप्स जो है वो वहीं से खरीद लेते हैं।
नागालैंड में आपको जिस तरह का हथियार चाहिए वो यहाँ पर आपको आसानी से मिल जाएगा। मेरे हाथ में जो ये वेपन है ये ऑस्ट्रियन मेड है और ये कार्बाइन है। ये इतना सोफिस्टिकेटेड है कि एस पी जी जो प्रधानमंत्री की सुरक्षा में लगी हुई है वो इसका इस्तेमाल करती है। ये जी एस जी है जो कि जर्मनी की है। ये ग्लॉक पिस्टल है। यही नहीं, यहाँ पे चजेक के हथियार भी मिल जाएंगे। बताया जाता है कि ये सारे के सारे हथियार म्यांमार होते हुए नागालैंड पहुँचते हैं। इस बाजार में हथियार जैसे दुनिया के हर कोने से पहुंचते हैं, लेकिन सबसे दिलचस्प बात यह है कि सबसे पहले वो घर से ही आते हैं। राज्य सरकार की एक जांच से ये बात खुली है कि नागालैंड पुलिस ही अपने हथियार संदिग्ध अतिवादियों को बेचती है। ये सब वो वेपन्स हैं जो नागालैंड में अंडरग्राउंड ग्रुप्स से पुलिस ने बरामद किए हैं। मेरे हाथ में जो इस वक्त वेपन है उसका नाम है एम सिक्सटीन। ये अमेरिका ने बनाया है और इसकी जो एक्यूरेसी है बहुत ही सटीक बताई जाती है। अब ये आरोप लग रहे हैं कि जो ये वेपन्स हैं वापस अंडरग्राउंड ग्रुप्स की ओर जा रहे हैं। यही नहीं, नक्सलवादियों तक ये वेपन्स जा रहे हैं। इसे लेकर अब हमारी जो सुरक्षा एजेंसियां हैं वो काफ़ी चिंतित दिखाई पड़ रही हैं। दीमापुर के पुलिस हथियार खाने में हमें तालों में बंद दिखे इतने सारे हथियार, लेकिन असल में चौकसी इन हथियारों की नहीं, पुलिस वालों की हो रही है।
We had some misfortunes. We had uh, lost some arms from the police armory. Now we are uh, going for thorough that uh, verifications, and all the sealed arm, all the arms being uh, regularly physically verified.
इन दिनों नागालैंड के सभी ग्यारह जिलों में पुलिस के हथियारों और कारतूसों की गिनती चल रही है। हर जगह तादाद कुछ कम मिल रही है। मैं इस वक्त दीमापुर की पुलिस आर्मरी पर खड़ी हुई हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एस एल आर्स पड़ी हुई हैं और उधर एमुनेशन पड़ा हुआ है। जब से इस तरह की खबरें आ रही हैं कि पुलिस आर्मरी से वेपन्स और एमुनेशन गायब हो रहा है, तब से नागालैंड पुलिस हर हफ्ते हर वेपन की और एमुनेशन की अकाउंटिंग कर रही है और पुलिस वालों पर निगाह रख रही है। राज्य सरकार के आंकड़ों के मुताबिक उन्नीस सौ इक्यानवे से दो हज़ार बारह के बीच पुलिस वालों के एक सौ साठ हथियार और पचपन हजार गोलियां गायब हुई हैं।
पुलिस का विश्वास मतलब नहीं है उसमें, इसलिए वेरी सीरियसली लेता है। That is why अभी ये घटना होने के बाद काफ़ी यूनिट में, काफ़ी डिस्ट्रिक्ट में पूरा चेकिंग और भी।
मामला सिर्फ हथियार गायब होने का नहीं है, संदिग्ध लोगों को दिए जा रहे अनाप शनाप और फर्जी लाइसेंसों का भी है।
कि ये कौन परमिशन देता है, this is more important.
ये काम भी सीधे सरकारी दफ्तरों से हो रहा है। इस मामले में राज्य के डिस्ट्रिक्ट कलेक्ट्रेट की भी जांच हो रही है। जांच में एजेंसियों को ऐसे दस्तावेज मिले हैं जिनसे पता चलता है कि ज्यादातर डिस्ट्रिक्ट कलेक्ट्रेट दो रजिस्टर रखते हैं, एक जायज और दूसरा नाजायज हथियारों की बिक्री का।
दीमापुर के इस शहर में सबसे ज़्यादा भारत सरकार की सरकारी एजेंसियां और खुफिया एजेंसियां तैनात हैं, लेकिन बावजूद इसके सबसे ज़्यादा फर्जी लाइसेंस इसी शहर से बन रहे हैं। देश के किसी कोने में भी अगर कोई फर्जी लाइसेंस पकड़ा जाता है तो उसका रिश्ता इसी शहर से निकलता है। जाहिर सी बात है कि इसकी जिम्मेदारी सबसे ज़्यादा यहाँ के प्रशासन की है।
नौबत ये आई है कि इस पूरे मामले की जांच के लिए एस I T का गठन कराना पड़ा है। एस I T ने जो शुरुआती जांच की उसके नतीजे कम चौंकाने वाले नहीं हैं। इसके मुताबिक ज्यादातर मामलों में पुलिस प्रशासन को ये नहीं मालूम कि उनके दिए गए लाइसेंस पर हथियार किसने खरीदे। प्रशासन ने हथियारों के नंबर तक रजिस्टर में डालने की परवाह नहीं की, जिनसे पता चलता है कि वो प्रोहिबिटेड बोर के हैं या फिर नॉन प्रोहिबिटेड बोर के। लोगों को लाइसेंस दिए जाने की वजह तक रजिस्टर में दर्ज नहीं है।
जबकि इसके बिना लाइसेंस नहीं दिए जा सकते। और तो और कलेक्ट्रेट और राज्य सरकार को बताए बिना लाइसेंस जारी किए जाते हैं। ये काम सब डिविजनल मुख्यालयों से होता रहा। नागालैंड में जायज और नाजायज का फर्क मिटाने का, नाजायज हथियारों को जायज बनाने का बाकायदा एक पूरा सिस्टम बन गया है। इस सिस्टम में काला बाजार से नाजायज हथियार लाए जाते हैं, उन्हें फर्जी दस्तावेजों के सहारे जायज बनाया जाता है। हथियार खरीदने से पहले परचेज परमिट जुटाया जाता है, फिर हथियारों के दलाल ये सब लेकर आधिकारिक दुकानों तक जाते हैं और अंत में डिस्ट्रिक्ट कलेक्ट्रेट से इनके कागज तैयार हो जाते हैं। इसके बाद किसी को ये शक नहीं रह जाता कि ये जायज हथियार नहीं है। इस तरह की दुकानों पर भी ये काम होता है और इसलिए एजेंसियां इन पर नजर रखती हैं। साफ है कि इस धंधे में इलाके के कारोबारी से लेकर सरकारी अफसर तक शामिल हैं। कोकराझार के इस इलाके ने पिछले दिनों में काफी हिंसा देखी है। उस हिंसा में इस तरह के हथियार इस्तेमाल हुए हैं जो आम नागरिक को आसानी से नहीं मिल सकते। सवाल है कि ये हथियार उन तक कैसे पहुंचे? जवाब है दीमापुर के उसी हथियार बाजार से जिसका जिक्र हम पहले कर चुके हैं। दीमापुर से असम के कोकराझार इलाके तक हथियारों का पहुंचने का सिलसिला भी कम हैरानी वाला नहीं है। नागालैंड में फल फूल रहे हथियारों के इस धंधे को करीब से देखें तो एक और सच्चाई खुलती है। इसका एक पूरा रैकेट है, इसका एक पूरा रूट है। नेशनल हाईवे उनतालीस असम से शुरू होकर म्यांमार की सीमा तक जाता है। तस्कर इसी रास्ते का सबसे ज्यादा इस्तेमाल करते हैं। दरअसल यहीं आकर इस कारोबार का एक और खौफनाक पहलू खुलता है। हथियारों की इस सौदागरी के तार चीन से भी जुड़ते दिखते हैं। ये हथियार चीन की नॉर्थ इंडस्ट्रीज कॉरपोरेशन से रुइली में खरीदे जाते हैं। रुइली चीन और म्यांमार के बीच का एक इलाका है। रुइली से ये हथियार नागालैंड के मोन जिले में लाए जाते हैं। इसके लिए म्यांमार की चिंदविन नदी का रास्ता इस्तेमाल किया जाता है। मोन से ये हथियार दीमापुर पहुंचते हैं और फिर बाकी भारत में।
तो जैसा कि आपने देखा नीता शर्मा की इस शानदार रिपोर्ट को, दस साल पहले सन दो हज़ार तेरह में उन्होंने कितने डिटेल, कितने विस्तार से ये बताने की कोशिश की कि कैसे नागालैंड से अवैध हथियार को वैध हथियार बनाने का और लाइसेंस को फर्जी लाइसेंस बाजार में उतारने का एक पूरा रैकेट चल रहा है।
ताकि पुलिस की आर्मरी यानी कि पुलिस का अपना असलहा और अपना हथियार, ताकि वो चोरी ना हो, क्योंकि वो हो रहा था, उसके लिए वहां पर काउंटिंग हुई, एस I T का गठन हुआ, नाजायज हथियार का जो पूरा कारोबार है उसको रोकने का एक प्रयास किया गया, ऐसा दो हज़ार तेरह में बताया गया था। अवैध लाइसेंस जो है उनको रोकने का एक प्रयास किया गया। चीन के रास्ते से आ रहा है ये, म्यांमार के रास्ते से, ये पता है। मोरे एक रास्ते में, हमने कल ही आपको वो तस्वीरें दिखाई कि वहां पर हिंसक घटनाएं अभी भी हो रही हैं। और दस साल बाद इतना सब कुछ होने के बाद और इस रिपोर्ट के बावजूद आज भी वही चीज, फिर पुलिस वाले पकड़े गए, फिर वही रूट। यानी कि सच्चाई ये है कि दस साल में कुछ भी नहीं बदला है, हालात जैसे थे वैसे ही हैं। ताजा अपडेट दे रही हैं अभी के हालात पर नीता शर्मा।
नॉर्थ ईस्ट में जो इलीगल वेपन्स का कारोबार है वो धड़ल्ले से चल रहा है। ये अभी आपने जो रिपोर्ट देखी ये मैंने दस साल पहले की थी, तब हमने दिखाया था कि किस तरह से जो नाजायज़ हथियार हैं उन्हें जायज़ बनाने का तरीका जो है वहाँ के एडमिनिस्ट्रेटिव लोग भी कर रहे हैं। इस मामले की जांच भी हुई थी, एन आई ए ने भी जांच की थी, कई लोग गिरफ्तार भी किए गए थे, लेकिन ये कारोबार जो है वो आज भी चल रहा है। अभी हमने दो दिन पहले देखा कि फिर एन आई ए ने कुछ गिरफ्तारियां की थी जिसमें एक म्यांमार का नेशनल भी शामिल था। तब भी ये सामने आया है किस तरह से किसी और के लाइसेंस पे वो वेपन ले रहा था। एन आई ए ने आ, ये भी बताया कि किस तरह से एक दो हज़ार बीस का जो केस है जिसमें आ, काफी भारी मात्रा में एमुनेशन भी बरामद हुए थे और आर्म्स भी बरामद हुए थे, इससे रिलेटेड ये जो अरेस्ट की गई थी। अभी हमने हाल फिलहाल में दूसरा अगर हम एग्जाम्पल देखें कि मणिपुर में देखा कि मणिपुर में जो वायलेंस के जो लेवल्स हैं वो इतना एस्केलेट इसलिए हो रहे हैं क्योंकि लोगों के पास वहां पे हथियार जो हैं वो काफी भारी मात्रा में अभी भी उपलब्ध हैं। दूसरी तरफ सुरक्षा एजेंसियां बार बार ये बोलती रह रही हैं कि पिलफिर होकर अक्रॉस the border से जो वेपन्स हैं वो आ रहे हैं। असम राइफल्स जो है इस तरह की इंटेल जो है बार बार जो है वो शेयर करती रहती है। कई बार कुछ सीज भी होते हैं, कुछ सीज भी नहीं होते। तो ऐसे एग्जाम्पल्स नॉर्थ ईस्ट से कई बार जो है वो सामने निकल कर आए हैं। सुरक्षा एजेंसियां कोशिश करती हैं लेकिन कहती हैं मैन पावर क्रंच के कारण वो हर एक केस को जो है वो सॉल्व नहीं कर पाती। लेकिन ये एक भारत के लिए सुरक्षा के लिहाज से काफी एक बड़ी चिंता का कारण है। नई दिल्ली से नीता शर्मा, N D T V India के लिए।
अब मणिपुर में ये हथियार कैसे पहुंच जाते हैं, इस सब चीजों पर हम बात ने हमने एक्सपर्ट से भी बात की है, जानने की कोशिश की कि कैसे ये दिक्कतें आती हैं। तो मणिपुर के जो पूर्व डी जी पी हैं बी एल वोहरा, उन्होंने क्या कहा, आइए आपको वो सुनाते हैं।
पुलिस के लिए ये रोकना बड़ा ही मुश्किल है, इसलिए कि बॉर्डर देखिए, म्यांमार का बॉर्डर जो है बिल्कुल पोरस बॉर्डर है, पंद्रह सौ किलोमीटर का बॉर्डर है। आप जानते होंगे मोरे एक जगह है मणिपुर में जिसको ड्रग्स ट्रायंगल का हिस्सा माना जाता है। ड्रग्स बड़े आते हैं वहां से, प्रेशियस स्टोन्स बड़े आते हैं वहां से, और बर्मीज टीक तो खैर है ही है, और हथियार बड़े आते हैं वहां से। तो एक तो ये रूट है। दूसरा ये चिटागोंग से जो आते हैं वाया बांग्लादेश, बांग्लादेश के साथ भी नॉर्थ ईस्ट में अगर आप माने तो त्रिपुरा का बॉर्डर एक हजार किलोमीटर से ऊपर है, म्यांमार का बॉर्डर सत्रह सौ किलोमीटर के बराबर है। तो म्यांमार में तो बॉर्डर बिल्कुल पोरस है, खाली है। अच्छा, म्यांमार में एक और प्रॉब्लम है कि बीस किलोमीटर तक इधर उधर जो कम्युनिटीज रहती हैं उनको आपस में ट्रेडिंग अलाउड है। अब ट्रेडिंग की आप लगा सकते हैं, टोकरे में सामान ला रहे हैं कि हथियार ला रहे हैं, हर चीज को तो कोई चेक होता नहीं, ना कोई कर सकता है, ना इतनी फोर्स है वहां पे जो चेक करे। और दूसरा बांग्लादेश भी एक सोर्स है, आजकल कम है वहां लेकिन पहले था। और तीसरा चाइना जो है वो काफी मदद करता रहता है वेपन्स के बारे में।
मणिपुर में दो महिलाओं के साथ बर्बर सलूक की तस्वीरें दिल दहला देने वाली थी। अभी हमने उसका जिक्र भी किया, सीबीआई के जांच अब उसमें होने वाली है। वैसी ही दरिंदगी की एक खबर मेरठ से आई है, जहां एक किशोरी को निर्वस्त्र कर दबंगों ने न सिर्फ बारी बारी दुष्कर्म किया बल्कि उसका अश्लील वीडियो भी बनाया और फिर किशोरी को बुरी तरीके से पीटा। अश्लील वीडियो के आधार पर उसे काफी समय तक ब्लैकमेल भी करते रहे। वीडियो सामने आने के बाद पुलिस ने मामले के चार आरोपियों को पकड़ लिया है, लेकिन कुछ आरोपी अब भी पुलिस की पकड़ के बाहर हैं। सौरभ शुक्ला की ये रिपोर्ट।
भैया पहन दे कपड़े, भैया नहाने के मेरा हाथ भैया।
ये आवाज उस किशोरी की है जिसके साथ उसके मोहल्ले के कुछ लड़कों ने जंगल ले जाकर गैंगरेप किया, फिर निर्वस्त्र कर उसकी पिटाई कर वीडियो बनाया और तीन महीने तक पीड़िता को पुलिस के पास ना जाने के लिए वीडियो वायरल करने की धमकी देकर ब्लैकमेल करते रहे। पुलिस के अनुसार पड़ोस में रहने वाले एक दबंग ने किशोरी को कोल्ड ड्रिंक में नशीला पदार्थ पिलाया, फिर उसे जंगल ले गया। यहां उसके साथ दुष्कर्म की वारदात की गई। इसी वक्त कुछ और आरोपी मौके पर पहुंचे और उन्होंने किशोरी को लेकर आने वाले अब्दुल की पिटाई कर उसे भगा दिया। इसके बाद किशोरी के साथ दरिंदगी की गई।
भैया कपड़े पहन दो फिर बना लेना।
उसने कैमरा बंद करने की गुहार की तो उसे बेल्टों से पीटा गया। पूरी वारदात दो वीडियो में कैद हुई जो अब वायरल है।
थाना किठौर क्षेत्र की रहने वाली एक महिला द्वारा थाना किठौर पर एक तहरीर दी गई कि उसकी पुत्री के साथ एक युवक द्वारा शादी का झांसा देकर दो वर्षों से यौन शोषण किया जा रहा था और उसके कुछ दोस्तों द्वारा उस युवती का के साथ अभद्रता की गई और उसके साथ मारपीट भी की गई और इसका एक वीडियो भी बनाया। इस संबंध में तहरीर पर मुकदमा पंजीकृत किया गया।
पीड़िता को मुंह बंद रखने की धमकी दी गई थी। वीडियो पीड़िता के भाई के मोबाइल फोन तक पहुंचा तो परिवार ने पीड़िता की आप बीती जानने के बाद पुलिस से शिकायत की और पुलिस ने चार नामजद और चार अज्ञात आरोपियों पर केस दर्ज कराया है।
चार अभियुक्तों की अभी तक गिरफ्तारी की गई है। अरेस्टिंग वाले लोग जो एक उसके जानने वाला था जो उसके शादी का झांसा देकर के यौन शोषण कर रहा था, बाकी उस युवती के गांव के लोग थे और उससे भी परिचित बताए जा रहे हैं जो आरोपी है।
भैया पहनन दे कपड़े भैया नहाने के। मेरा हाथ भैया।
लेकिन पीड़िता के साथ मारपीट करने वालों और वीडियो बनाने वालों को पुलिस अभी तक नहीं पकड़ पाई है। इस मामले में अब तक शाकिर, आलम, पप्पू नाम के तीन आरोपियों के अलावा एक और आरोपी की गिरफ्तारी की जा चुकी है। वीडियो इस पूरी घटना का बेहद दर्दनाक है। अभी तक पुलिस सिर्फ चार आरोपियों को पकड़ पाई है। अभी भी चार से पांच आरोपी फरार हैं। मुकदमा रविवार को लिखा गया था और मुकदमा लिखे चार दिन हो चुके हैं। सवाल यह है कि अगर कानून व्यवस्था उत्तर प्रदेश में इतनी बेहतर है तो ये घटनाएं कैसे होती रहती हैं। नई दिल्ली से सौरभ शुक्ला, NDTV India.
आइए रुक करते हैं हमारी अगली खबर का। देश इक्कीसवीं सदी में है और हमारी नौजवान पीढ़ी को शायद ये एहसास भी नहीं होगा कि हमारे देश में इंसान का मलमूत्र आज भी हाथों से उठाया जा रहा है। अंग्रेजी में इसे मैनुअल स्कैवेंजिंग कहते हैं, यानी कि हाथ से या सिर पर मैला ढोना। केंद्र सरकार ने कल ही जानकारी दी है कि देश में सात सौ छियासठ जिलों में दो सौ छत्तीस जिले आज भी खुद को मैला ढोने से मुक्त घोषित नहीं कर पाए। यानी देश के इकतीस प्रतिशत जिलों में आज भी हाथ से मैला ढोने का सिलसिला जारी है। इसे ऐसे समझिए कि हर दस में से तीन जिलों में आज भी कुछ लोग बाकी इंसानों का मलमूत्र, सीवर और सेप्टिक टैंक की गंदगी अपने हाथों से या अपने सिर पर ढो रहे हैं। यह कैसा दो हज़ार तेईस का भारत, वो भी अपनी जान पर दांव लगाकर। यह जानकारी केंद्रीय सामाजिक न्याय मंत्री रामदास अठावले ने राज्यसभा में दी। सरकार खुद कह रही है। उन्होंने कहा है कि देश के सात सौ छियासठ में से पांच सौ तीस जिले मैला ढोने से मुक्त हो गए हैं, लेकिन इस तस्वीर का दूसरा पहलू देखना जरूरी है। वो दो सौ छत्तीस जिलों में इंसानी मैला ढोने की ये कुप्रथा जारी है जो इंसान होने की गरिमा को तार तार करती है। खुद सरकार के आंकड़ों के मुताबिक दो हज़ार अठारह से लेकर अब तक भारत में करीब तीन सौ चालीस लोगों ने सीवर और सेप्टिक टैंकों में इंसानी मैला साफ करने की कोशिश में जान गंवाई है। सरकारी आंकड़े हैं ये।
दो हज़ार अठारह से अब तक करीब पांच साल का है ये। अब ये तो सरकारी आंकड़े हैं, कुछ लोगों का दावा है कि असलियत में ये इससे भी ज्यादा है। सीवर और सेप्टिक टैंकों में सफाई के लिए किसी भी इंसान के लिए उतरना किसी मौत के कुएं में उतरने के बराबर है। आए दिन खबरें आती हैं कि सीवर और सेप्टिक टैंक में उतरे सफाई कर्मी ऊपर लौटे ही नहीं, उन्हें निकालने के लिए कोई और भी गया तो वो भी मर गया। दरअसल इन सीवर और सेप्टिक टैंकों के अंदर भयानक गंदगी होती है और उससे जहरीली गैस पैदा होती है और उसमें उतरने मतलब वहां अंदर जाते ही आप कल्पना नहीं कर सकते किस, किस किस्म की स्थिति हो सकती है। आप और हम, मुझे बोलने में भी दिक्कत हो रही है ये बात, आप कल्पना नहीं कर सकते। वो जहरीली गैस सूंघते हैं क्योंकि कोई सुरक्षा कवच उनके पास होता नहीं है। एक ऐसी चीज करने को मजबूर हैं जो कि बैन है। सन तिरानवे में बैन, सन दो हज़ार तेरह में बैन, सुप्रीम कोर्ट का दो हज़ार चौदह का आदेश, लेकिन फिर भी सरकार खुद कहती है कि आज भी लोग उतर रहे हैं और सरकारी आंकड़े के हिसाब से तीन सौ चालीस के आसपास लोगों की मौत हो चुकी है। यह कैसा बैन है? सीवर और सेप्टिक टैंकों की मशीनों से सफाई के लिए केंद्र सरकार ने दो हज़ार बाईस में नमस्ते नाम से एक योजना भी लागू की, जिसका पूरा नाम है National Action for Mechanised Sanitation Ecosystem, Namaste. अब सीवर सेप्टिक टैंकों की सफाई मशीनों से होनी है, तो फिर ये मौतें क्यों हो रही हैं? अच्छा, फिर एक सवाल यह भी है कि आप बताइए, जब दो हज़ार तेरह में कोई चीज बैन ही, दो हज़ार उन्नीस सौ तिरानवे में पहले बैन हुई, फिर दो हज़ार तेरह में सुप्रीम कोर्ट का आदेश भी आ गया, फिर भी लोग मर रहे हैं। दस साल लग गए, अभी तक लोग मरते चले जा रहे हैं। आइए आंकड़ों के आईने में देखते हैं पिछले पांच साल में हर साल कितने लोगों की मौत सीवर और सेप्टिक टैंकों में मैला ढोने से हो रही है। स्क्रीन पर आपको दिखाते हैं। दो हज़ार अठारह में सड़सठ, दो हज़ार उन्नीस एक सौ सत्रह, दो हज़ार बीस में बाईस, कोरोना का साल था, दो हज़ार इक्कीस में अट्ठावन, दो हज़ार बाईस में छियासठ, छियासठ, दो हज़ार तेईस में अब तक नौ। और मैं एक बार फिर से दोहरा दूं, ये सरकारी आंकड़े हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि काम करते हैं इस क्षेत्र में, उनका यह कहना है कि अनऑफिशियली ये और भी ज्यादा है। अब आप सोचेंगे ये कहां हो रहा है, आइए आपको वो दिखा दें। तो मैला ढोने में जो मौतें हो रही हैं उसमें टॉप पर है हरियाणा, सत्रह मौतें, दो हज़ार बाईस की जो मौतें हुई थी उसके आधार पर। महाराष्ट्र नंबर टू पर है, पंद्रह मौतें। तमिलनाडु तीसरे नंबर पर तेरह, उत्तर प्रदेश आठ, दिल्ली छह, गुजरात चार, आंध्र प्रदेश तीन और कुल छियासठ मौतें।
अब मैला ढोने पर पाबंदी है, जैसे कि हमने आपको बताया, फिर भी सीवर में मौत हो रही है। दो हज़ार तेरह से किसी भी व्यक्ति को मैला ढोने के काम में लगाया नहीं जा सकता। National Action for Mechanised Sanitation Ecosystem यानी कि नमस्ते लॉन्च हुआ। नमस्ते के तहत मशीनें जो हैं उनसे ही सीवर और सेप्टिक टैंक की सफाई होनी थी। दो हज़ार बाईस दो हज़ार तेईस में सफाई कर्मियों के पुनर्वास के लिए, क्योंकि ये सब लोग हैं पहले यही काम करते थे, ताकि उनको कुछ और काम मिले, इस वजह से सत्तर करोड़ रुपए रखे गए। लेकिन आप ही सोचिए, सरकारी आंकड़ों के हिसाब से अट्ठावन हजार, और फिर मैं कह रहा हूं सरकारी आंकड़े कहते हैं कि सफाई कर्मचारी अट्ठावन हजार हैं और आपने उनके पुनर्वास के लिए सत्तर ही करोड़ रुपए निकाले हैं। क्या ये पैसे काफी हैं? सफाई मशीनों की खरीद के लिए रियायत दी गई। सफाई कर्मियों को अपने काम से जुड़ी सुरक्षा का प्रशिक्षण शुरू किया गया। सफाई के काम में मौत रोकने का लक्ष्य लेकिन अब भी हासिल नहीं हुआ है और ये जितने टारगेट्स रखे गए वो पूरे नहीं हुए। इसी से जुड़े हुए बड़े बड़े सवाल हैं कुछ। हरियाणा, महाराष्ट्र, तमिलनाडु सबसे ज्यादा मौतें होती हैं, कहां है एक्शन? दो, सख्त पाबंदी के बावजूद हाथ से मैला ढोना अब तक कैसे जारी है, कौन जिम्मेदार? तीसरा नंबर, पहला बैन सन तिरानवे, दूसरा बैन दो हज़ार तेरह, सुप्रीम कोर्ट का आदेश, लेकिन अब तक अभी भी मौतें हो रही हैं। क्या ये पूरी सरकारी प्रणाली, राज्य और केंद्र की विफलता नहीं है और विफलता का प्रतीक नहीं है? हमने ये सवाल पूछे हैं बेजवाड़ा विल्सन से। आप कर्मचारी सफाई सफाई कर्मचारी आंदोलन के सदस्य हैं। बेजवाड़ा जी, इस मुद्दे पर आ, मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि मैला ढोने पर पाबंदी के बावजूद उससे जुड़ी मौत हो रही है, इसको आप किस तरीके से देखते हैं?
नाइनटीन नाइंटी थ्री से ही ये बैन है, बाद में दो हज़ार तेरह पे बैन है, फिर दो हज़ार चौदह पे सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट भी है। इसका कानून का जरूरी नहीं, ये देश का नागरिक का तट्टी उठाने के काम पे लगा के उनका रोटी दे के हम लोग ने चुपचाप हाथ साइलेंट साफ करके बैठते हैं। ये सारे ये चीजें ने इंसानियत बिल्कुल नहीं है। हमने इसका सीरियस लेना और इसका हमारा का कैसे रिजॉल्व कर सकते, एक टेक्नोलॉजिकल रूप से होगा, एक राजनीतिक इच्छा शक्ति इसका बहुत जरूरी है। वो तो लैकिंग, वो तो बिल्कुल नहीं है। पार्लियामेंट पे अनाउंसमेंट का बिना इस पे कुछ भी हो, नहीं हो रहा।
एक सवाल मैं आपसे ये पूछना चाहता था कि आ, ये जो आंकड़े हैं जो अभी जारी किए गए हैं सरकार की तरफ से, आधिकारिक रूप से आंकड़े हैं, आप और आपके जैसे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका ये मानना है कि आ, असलियत में और भी ज़्यादा लोग हैं जो इस काम में जुटे हुए हैं और मौत के आंकड़े और भी ज़्यादा हैं, तो अंडर रिपोर्ट हो रहा है।
बिल्कुल it is ज्यादा है, हमारे पास आंकड़ा भी है और अनरिकॉर्डेड भी और भी ज्यादा हो सकती।
जी बेजवाड़ा जी, मैला ढोने से जुड़ी मौतें तभी खत्म हो सकती हैं जब हम नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करें, मशीनों से सफाई करें। क्या आपको लगता है कि इस दिशा में ये जो नमस्ते स्कीम है मशीन से आ, सफाई का, इस स्कीम के बावजूद भी खुलेआम हाथ से सीवर और सेप्टिक टैंक साफ किए जा रहे हैं, तो फिर इस स्कीम की सफलता पर आप क्या कहेंगे?
वो डिसीजन का प्रधानमंत्री लेवल पर, स्तर पर ये काम शुरू करना और वो देश का सब नागरिक का बताना और स्टेट गवर्नमेंट सारे जिम्मेदारी लेना, इसका सारे जिम्मेदारी कुल सेंट्रल गवर्नमेंट में लेकर एक यांत्रिक रूप से कैसे साफ सफाई हो सकती, वो भी टेक्नोलॉजी इनकॉर्पोरेट करना जरूरी है। इसका एक संस्था भी जरूरी है। एक सौ तीस करोड़ लोग का थर्टी कैसे मैनेज करना, इसका कोई भी नहीं सोचेगा। वो सफाई कर्मचारी है वो सोचेंगे सारे, हम सारे हाथ साफ करके बैठ जाएंगे, ये नहीं हो सकती। सरकार ने इसका जिम्मेदारी लेना, कैसे हम लोग ने हमारा थर्टी का सारे हम कैसे इसका मैनेज कर सकते, इसका क्या टेक्नोलॉजी ले सकते, टेक्नोलॉजी कैसे अडॉप्ट करना, कैसे इंस्टीट्यूट बनाना, इसका कितने बजट पे करोड़ रुपया खर्च करना, ये योजना एक्शन प्लान बिल्कुल टाइम बाउंड, कब तक ये हो सकते, उन्हें एक प्रॉमिस देना जरूरी है। ये काम पे कितने लोग आज तक पर है देश भर, उनका पहचान करना जरूरी है, उनका पुनर्वास करना सरकार का जिम्मेदारी है।
बेजवाड़ा विल्सन जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। संयोजक हैं आप सफाई कर्मचारी आंदोलन के, आपने हमारी आंखें खोली। और इससे पहले कि हम ब्रेक में जाएं, हम अपने दर्शकों को बस एक ही चीज सोचने पर मजबूर करना चाहते हैं। जरा सोचिए कि आपके घर से बहने वाला मलमूत्र आज भी आपके आसपास कोई आदमी गटर में जा करके अपने हाथ से साफ कर रहा है, अपने सिर पर उसको ढो करके ला रहा है। दस साल बैन हो जाने के दस साल बाद भी अभी भी लोग मर रहे हैं ये करते हुए, और एक आदमी को उतरना पड़ रहा है। सोचिए, क्या ये होना चाहिए? ये हमारी विफलता नहीं है? अब देखिए, शादियां, पार्टी, लेडीज संगीत या संगीत समारोह, ये सब तो हर परिवार में होता है। उसके बाद लोग उस पर नाचते गाते भी हैं। पर क्या आप जानते थे कि बहुत सारे लोग खुशी में जो नाचते थे एक दूसरे के साथ, अंकल आंटी, सब रिश्तेदार, बच्चे, तो कुछ लोगों को नोटिस आ जाता था कि आपने हमारा गाना यूज कर लिया अपने नाचने गाने के लिए, आपने तो कॉपीराइट का उल्लंघन किया है।
अब ऐसा माना जा रहा है कि ये लाइसेंस फीस नहीं भरनी पड़ेगी, कॉपीराइट का उल्लंघन ये नहीं होगा। आप शादी ब्याह में जम के नाच गा सकते हैं। केंद्र सरकार के निर्देश पर शादियों के जश्न में बजने वाला बॉलीवुड संगीत अब लाइसेंस से मुक्त हो गया है। तो अगली बार जब बैंड बाजा बारात हो तो नाचिए, गाइए, धूम मचाइए। Khabron Ki Khabar में इतना ही। कल तक के लिए नमस्कार।